नमस्कार दोस्तों आपका इस वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम लोग एक ऐसा रिसोर्स के बारे में सीखेंगे जहां से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं तो हम उस रिसोर्स के बारे में आज डिसकुशन करेंगे मैंने भी यहां पर बहु इसमें पूरी कोशिश की गई है कि इसको इतना इजी बना दिया जाए और इतना सारी अक्टिविटीज डाली जाएं जो कि सस्ते से सस्ती हो और जिसमें जेब से बहुत कम खर्चा आए और बहुत ही इजी ली वो अक्टिविटीज की जा सकें आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन में मैंने वेबसाइट खोली हुई है अर्विंद्गुपता टॉइस डाट कॉम इनकी ये वेबसाइट है अर्विंद्गुपता जी जो है वो एक IITN है उन्होंने अपनी पूरी लाइफ बच्चों की एजुकेशन की डवलप्मेंट में ही लगा दी है और उन्होंने कोशिश किया है कि जो एजुकेशन है उसको काफी अच्छा बनाया जा सके और काफी कम से कम कॉस्ट में तो यह बहुत ही बढ़ी है एक रिसोर्स जो आप यूज कर सकते हैं being a parent या अगर आप खुदी एक student है आप यूज कर सकते हैं या आप अगर एक teacher है आप यूज कर सकते हैं तो आप इसमें देखेंगे जब भी जैसे आप इस वेबसाइट में आते हैं तो आप देखिए सबसे पहले books है यहापे तो इन्होंने क्या किया है कि यह जो books हैं इन्होंने बहुत सारी books को scan करके या उनको rewrite करके और यहाँ पे डाल दिया है soft में तो अगर आप इंग्लीश में जैसे जाते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारी किताबे हैं unlimited किताबे हैं आप देखके ही हैरान हो जाएंगे कि इतना बड़ा collection इन्होंने कैसे बना लिया इनका यह पूरी life का काम है जो इन्होंने पूरी life लगाई है जिसको करने में तो यह किताबे हो गई Indian scientist के बारे में इन्होंने बहुत कुछ चर्चा की हुई है यहाँ पर तो बहुत ही बहुत ही interesting है यह जो website है इसके बाद आप देखेंगे यह English की books थी अभी ऐसे आप Hindi, Marathi, Other Indian languages बहुत सारी अलग-अलग languages में किताबे हैं जो इन्होंने यहाँ पर रखी है आप यहाँ पर जाएंगे Toys from Trash यह भी एक बहुत ही classic इनका मैं बोलूँगा जो इनका main focus area है वो यही है इनका यह मानना है कि कम से कम खर्चे में हम अच्छे से अच्छी चीज़े सीख सकते हैं और सिखा भी सकते हैं Engineering, Science, Mathematics, Technology, Arts सब कुछ इसमें भरा हुआ है यहाँ इतनी activities हैं कि आप कर-कर के ठक जाएंगे लेकिन activities खतम नहीं होगी यह बहुत ही सुंदर है और मैं इसमें आपको बस एक ही problem होगी जो मैंने भी face किया है वो कि आपको immediately सारे material हात में नहीं मिलेंगे तो वो एक छोटी सी problem है तो कोई भी अगर आपको activity करने हैं तो आपको पहले यह देखना है कि वो सारे materials आपके घर में available हैं कि नहीं अगर आपके घर में available हैं तो आप बहुत ही easily उस activity को कर पाएंगे otherwise आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी but that is also okay थोड़ा समयनत कर सकते हैं कुछ नया सीखने के लिए और अगर आपको फिर भी ऐसा लगता है कि काफी difficulty हो रही है आपको activities करने में तो आप सीधा यहां से शुरू कर सकते हैं paper funds से यहां पे सिर्फ आपको कागच की जरूरत है और सिर्फ कागच से ही आप देखेंगे इतनी activities आप कर सकते हैं इन्होंने यहां पे इतनी सारी activities दी हुई है जो आप बना सकते हैं यहां पे सिर्फ कागच से और यह जरूरी नहीं आपको इसी color का कागच ही यह color हो तो अच्छ रखा है कि कैसे इसको बनाना है, कैसे इस activity को करना है, अगर आपके बास internet connection अच्छा है तो आप वीडियो भी देख सकते हैं, हाँ पे नीचे क्लिक करेंगे, इसका वीडियो खुल जाता है, यह तो हो गया जो इन्होंने अपने website में सारा शेर किया हुए information, अभी ऐसे air के experiment करने हैं, आपको water के experiment करने हैं, biology सीखनी है, electricity सीखनी है, magnetism सीखना है, कुछ भी आपने करना है, वो इतनी सारी चीज़े यहाँ पे हैं, कि आपका पूरा का पूरा summer vacation ही निकल जाएगा इसमें, यह इतनी interesting चीज़ है, अगर आपको ऐसे लगता है कि आपको पढ़के चीज़े सारी समाज में नहीं आती, तो आप इनके YouTube चानल पर जा सकते हैं, वो भी काफी interesting है, इसमें आप देखेंगे, इतनी videos हैं, कि आप हैरान हो जाएंगे कि इन्होंने अपनी पूरी life लगा दिया इस काम में, बहुत ही simple simple चीज़े हैं, लेकिन आप इतने सारे बड़े बड़े concept इसमें सीख जाएंगे, कि आप वो सोच भी नहीं सकते हैं, तो आप अपना time utilize कीजिए, अपने बच्चों के साथ ये activities कीजिए, अपने school के students के साथ ये activities कीजिए, friends के साथ activities कीजिए, और जो भी आप करते हैं, वो आप एक बाद जरूर comment करें, share करें, उससे क्या होता है कि जो बाकी लोग videos देख रहे हैं, उनको भी enthusiasm आता है, वो भी क है कि मैं maximum से maximum logo तक पहुँच सकूँ, और उनको जादर से जादर चीज़े सिखा सकूँ, मैं आशा करता हूँ, आपको ये resource काफी अच्छा लगा होगा, आपको आपने इसमें सीखा होगा काफे कुछ, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो आप प्लीज इसे like कीजिए, share कीजिए, इसमें अपने comments लिखिए कि आपने इसमें से कौन-कौन से activities ट्राइए की, और मेरे channel को please subscribe कीजिए, thank you, all the best.